नमस्कार दोस्तों डीफाइव चैनल हिंदी देख रहे हैं सभी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदु स्वागत करता हूँ भारत के प्राचीन मंदिर अपने आप में अलोकिक इतिहास को समेटी हुए हैं हर मंदिर का अपना अपना इतिहास है वहाँ प्रप्राण परतिष्ट देवी देवता युगों युगों से अपने भक्तों की सभी मनों कामनाओं को पूरा कर रहे हैं कई मंदर ऐसे भी हैं जहांपर आसपास के खेतर ही नहीं बलकि विदेशी भक्त भी आकर नमन करते हैं आईए आज आपको एक ऐसे ही देवी पाटन मंदर के बारे में जानकरी देते हैं जिस मंदर के गर्भ में पताल जाने का रास्ता शिपा हुआ है इस मंदिर में पक्षियों का जमघट भक्तों के लिए कोतोहल का विशे बना रहता है क्योंकि इस मंदिर में भक्तों को परसाद वितरित करने से पहले पक्षियों को बतौर भोग परदान किया जाता है कहा पर स्थित है यह देवी पाटन मंदिर माता सती के कावन शक्ती पीठों में से एक देवी पाटन मंदिर यूपी के बलरामपुर जिले के पाटन गाव में स्थित है इस मंदिर में जग्द माता पाटेश्वरी बिराजमान है पाटन गाव सीर्या नदी के तट पर स्थित है इस मंदिर में यूपी ही नहीं बलकि नेपाल के लोग भी माथा निवाकर माता का आशिरवाद हासिल करने आते हैं मंदिर के परसाद का भोग पहले पशू पक्षी लगाते हैं देवी पाटन मंदिर के आसपास का क्षेतर बेहद वनुरम है यहां पर सदियों से मंदिर के परसाद को भक्तों में वित्रित किये जाने से पहले पक्षियों के भोग के लिए भी रखने की प्रंप्रा है यहां पर मानता है कि प्रभू का वास केवल इनसान में ही नहीं होता बलकि प्रभू का वास्तो पक्षियों के अलावा इस कनकन में है यही कारण है कि परसाद को पहले पक्षी ग्रहन करते हैं माता को भोग लगाने के बाद सभी तरह के पशू पक्षियों को बड़े श्रदा भाव से भोजन करवाया जाता है जैसे ही मंदर के घंटे वजने लगते हैं आसपास उड़ने वाले पक्षी वा अन्य जानॉरों का मंदर के परिसर में भारी एकठ हो जाता है माता को चढए गए परसाद को पक्षियों का ग्रहन करना भग्तों को रोमान चित कर देता है माता के गर्व ग्रह से जाता है पताल तक रास्ता पुरानिक मानेता के अनुसार देवी पाटन मंदर के गर्व ग्रह से पताल तक अती प्राचीन सुरंग बनी हुई है यहाँ पर त्रेता यूग से जल रही अखंड जोती में माता दुर्गा की शक्तियों का वास है सबसे खास वात यह है कि इस मंदिर के गर्व ग्रह में कोई भी प्रतिमा नहीं है इस जोट के शीर्षपर रतन जडित शत्र और तामर पत्र पर दुर्गा शबशती अंकित है गुरु गुर्खनात को यहां प्राप्त हुई थी सिध्धिया इस मंदिर में त्रेता युग से जल रही अखंड जोट परिसर में विधिमान सूरे कुण प्रमुख है सबसे खास वात यह भी है कि इस मंदिर में गुरु गुर्खनात्वा सिध्ध रतन नाथ नेपाल को सिध्धी प्राप्त हुई थी मंदिर के परिसर के कनकन में देवी देवताओं का वास माना जाता है माता की प्रतिमा के साथ नौ देवियों की प्रतिमाएं भी विधिमान है क्यों कहा जाता है इस मंदिर को देवी पाटन मंदिर देवी पाटन का उलेक सकंद ताली का देवी भागवत, शिव चरित वा महापुरान में वरनित है इस शक्ती पीट पर माता सती का बाया कंधा यानी सकंद पाटमबर गिरा था इसी कारण इस मंदिर को मापाटेश्वरी देवी पाटन मंदिर के नाम से भी फुकारा जाता है मंदिर के परिसर में बने सूरे कुंड में पूजन कर नहाने से कुष्ट रोग तक समाप्त हो जाते है सो दोस्तो ये थी देवी पाटन मंदर से जुड़ी जानकारी जिसके बारे में मानता है कि इस मंदर के गर्व में पताल जाने का रास्ता शिपा हुआ है ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजर होंगे जुड़े रहिए डी फाइव चैनल हिंदी के साथ